Hello everyone, welcome to Quant Study. आज हम अपना न्यू टॉपिक शुरू करने जा रहे हैं पजल्स का। मैंने अभी तक आपको दो टॉपिक्स ऑलरेडी करवा दिए हैं, साइलॉगिज्म और मशीन इनपुट आउटपुट, जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इन दोनों के फाइव फाइव क्वेश्चंस एक्सपेक्टेड होते हैं एग्जाम में, and the same five question scheme applies to puzzles also. तो ये मैं, आप मान लीजिए कि मुफ्त के ही नंबर है, क्योंकि अगर आपने उसको थोड़ा सा भी उसका लॉजिक समझ लिया या उसको सॉल्व कर दिया तो फिर आप फटाफट से पांच क्वेश्चंस करके आप इन्हें सॉल्व कर सकते हैं। Okay, so let's start. Start करने से पहले आप हमारे यूट्यूब चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे जो सोशल मीडिया हैंडल्स हैं उन्हें भी फॉलो कर लीजिए। अगर आपको कोई भी क्वेरी है तो आप मुझे वहाँ पे पोस्ट कर सकते हैं, मैं आपकी क्वेरी जो है वहाँ पर सॉल्व करने की कोशिश करूँगी। एंड इन फैक्ट अगर आपको इस वीडियो में कोई भी क्वेरी आती है तो आप सिंपली नीचे कमेंट कर सकते हैं and I will make sure कि आपकी क्वेरी जो है वो सॉल्व हो जाए। ओके, देखिए हम सबकी प्लेलिस्ट बनी हुई है, अगर आप चैनल पर जाएंगे तो आप प्लेलिस्ट वाले ऑप्शन में जाइएगा, वहाँ पर GOMINI मैम और मैं आपको रीजनिंग पढ़ा रहे हैं, वहीं VISHAL सर, SAMBHAV सर और NITIN सर आपको मैथ्स पढ़ा रहे हैं। तो आपको जो भी टॉपिक पढ़ना हो आप जाइए प्लेलिस्ट में जाकर चेक कीजिए और आप लोग अपनी JK BANK की तैयारी अच्छे से कीजिए, क्योंकि अब दिन ज़्यादा नहीं है, नोटिफिकेशन किसी भी वक्त आती होगी। तो आई आई हाईली रिकमेंड कि आप लोग अपनी तैयारी को अच्छे से रखिए। आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। सो देखिए, पजल्स हमारे एग्जाम्स में डिफरेंट टाइप की आती हैं, ठीक है। तो मैं पहले आपको टाइप्स बता देती हूँ कि किस किस टाइप की आती हैं हमें पजल्स जनरली। आप लोगों ने देखा होगा कि LINEAR ARRANGEMENT की पजल्स आती हैं जिसमें बहुत सारी टाइप्स होती हैं। तो ये चार टाइप्स होती हैं जिसमें सिंगल रो की पजल होती है। सिंगल रो की पजल मतलब कि एक ही रो होगी, उसमें या तो नॉर्थ में बैठे होंगे लोग या साउथ में बैठे होंगे, right. Single row north south का मतलब है कि एक ही रो होगी, बट आधे लोग नॉर्थ में हो सकते हैं, आधे लोग साउथ में हो सकते हैं, राइट। डबल रो में क्या हो सकता है? डबल रो में मतलब कि दो रोज हैं, कुछ लोग जो हैं वो साउथ में बैठे हैं, कुछ लोग जो हैं वो नॉर्थ में बैठे हैं, ठीक है। और कुछ अनसर्टेन नंबर वाली भी होती है जिसमें हमें पता ही नहीं होता है कि कितने लोग बैठे हैं एक रो में और हमें वो पजल सॉल्व करनी होती है, ठीक है। तो ये चार टाइप हमारी हम देखेंगे। सबसे पहले LINEAR ARRANGEMENT में, जिसे मैं आज से शुरू कर रही हूँ, एंड I hope जब तक ये लेक्चर्स ख़त्म होंगे LINEAR ARRANGEMENT के, आपको हर एक टाइप की पजल सॉल्व करना आ चुकी होगी। Okay, let's see the next category, it's vertical arrangement. Vertical arrangement में क्या होता है, देखो आपने दो टाइप की पजल्स देखी होंगी, फ्लोर बेस्ड या बॉक्स बेस्ड, जिसमें आपको दिया होता है कि ए जो है वो बी के, ए जो है वो बी के ऊपर बैठा हुआ है, या फिर ए बी थर्ड फ्लोर पर है, ए उससे टू फ्लोर्स ऊपर है, ठीक है, वो होगी फ्लोर बेस्ड पजल्स। और बॉक्स बेस्ड पजल्स क्या होगी कि box A is placed on box B, box A, box C is box C is three boxes down from box D, ठीक है। तो ये सब जो होगी वो बॉक्स बेस्ड होगी। मतलब कि वर्टिकल अरेंजमेंट में ज़्यादा कुछ डिफरेंस नहीं है फ्लोर बेस्ड और बॉक्स बेस्ड में, बस यही होता है कि एक में फ्लोर बताया होता है और एक में बॉक्स बताया होता है। बॉक्स बेस्ड में बॉक्सेस के बारे में ही बात होती है, बट फ्लोर बेस्ड में फ्लोर के ऊपर लोग भी बैठे होते हैं, ठीक है। तो ये हम देखेंगे। इसके बाद नेक्स्ट स्लाइड पर चलते हैं। तो हमारे हमें कुछ ज्योमेट्रिकल फिगर्स वाली भी अरेंजमेंट आ जाते हैं। जैसे सर्कुलर अरेंजमेंट तो आपने बहुत बार सुना होगा, बट आजकल recently triangular arrangement, square arrangement और रेक्टेंगुलर अरेंजमेंट भी आना शुरू हो गया है। लास्ट ईयर के अगर आप पेपर्स देखेंगे तो इनमें ये सब पजल्स भी आई हुई हैं, ठीक है। वहीं ऑर्डर एंड रैंकिंग में कंपैरिजन बेस्ड भी होता है। ऑर्डर एंड रैंकिंग आपका प्योरली GOMINI मैम संभालेंगी, ठीक है। तो ये आप वहाँ पे पढ़िएगा। फिर स्केड्यूलिंग वाली भी होती है। स्केड्यूलिंग में क्या होता है कि आपको बताया होता है, मान लो कोई एग्ज़ाम है तो बताया हुआ है कि एक, एक एग्ज़ाम ट्यूसडे को है, एक एग्ज़ाम वेंसडे को है, एक एग्ज़ाम फ्राइडे को है। सो दैट मीन्स स्केड्यूलिंग कि कौन सा एग्ज़ाम किस दिन है। कि जैसे फिज़िक्स का एग्ज़ाम जो है वो ट्यूसडे को है, उसके बाद जो हमारा केमिस्ट्री का एग्ज़ाम है वो फिज़िक्स के एग्ज़ाम के दो दिन के बाद है। So that is day based scheduling, जिसमें हम शेड्यूल बताते हैं कि डे बेस्ड क्या होगा या फिर मंथ बेस्ड की कोई मीटिंग है तो ए जो पर्सन है वो मीटिंग को जनवरी में अटेंड कर रहा है, बी जो है वो मार्च में अटेंड कर रहा है। That is also scheduling. Likewise year based scheduling भी होती है और month date mix up scheduling भी होती है, जिसमें मंथ दिया होता है और दो डेट्स दी होती हैं जिसके अकॉर्डिंगली आपको पजल सॉल्व करनी होती है। कोई बात नहीं, अगर आपको ये थोड़ा ऑड लग रहा है सुनने में तो आप बिल्कुल फिक्र मत कीजिए, ये एक एक करके बेसिक से लेके एडवांस तक मैं आपको पढ़ाऊँगी और आप जब ये लेक्चर्स देख लेंगे सारे के सारे तो आप लोग बिल्कुल एफिशिएंट हो जाएंगे कम time में आराम से पजल्स बनाने के, ठीक है। सो अब देखते हैं कि पजल सॉल्व कैसे करते हैं। जब भी कोई पजल आपके पास आएगी तो आपने सबसे पहले पूरा क्वेश्चन एक बारी क्विकली देख लेना है, ठीक है। सबसे पहले आप क्विकली पूरा क्वेश्चन को देख लेंगे, ठीक है।
और उसके बाद एक जनरल आइडिया मिल जाएगा आपको कि उस क्वेश्चन की थीम क्या है, ठीक है। कि मतलब अ, कई बार पजल्स जो होती हैं उनमें सिर्फ पॉजिटिव स्टेटमेंट्स दी होती हैं, उसमें कुछ ये नहीं बताया होता कि ये नहीं हो सकता या ये रिस्ट्रिक्शंस नहीं है। तो आपको एक थीम सी मिल जाएगी कि आपको इस पजल को अटेम्प्ट किस तरह से करना है। जब आपको सारा डेटा मिल गया फिर आप उसमें से वो चीज़ ढूंढेंगे जिससे आपको कुछ एक्चुअल डेटा मिल सके, जहाँ से आप पजल को स्टार्ट करेंगे। यही ब-, गलती बहुत सारे बच्चे करते हैं कि वो लोग पजल की फर्स्ट लाइन से पजल सॉल्व करने की कोशिश करते हैं, which is a wrong method I guess, क्योंकि जब तक आपको ये नहीं पता होगा कि वो, अ, आप फिट कैसे करेंगे पजल में, तब तक क्या फ़ायदा है वो फर्स्ट लाइन से उसे स्टार्ट करने का। Rather than take thirty seconds, आप ढूंढिए कि कौन सी लाइन है जो कॉन्क्रीट है जिससे आप पजल को शुरू कर सकते हैं, ताकि आप बाकी चीज़ें उनके रिलेटिवली बिठा कर सेट कर सकें और पजल आपकी जल्दी सॉल्व हो जाएगी। ओके, सो अब स्टेप्स देख लेते हैं कि पजल्स को सॉल्व कैसे करते हैं एग्जैक्टली। देखिए, सबसे पहले मैंने आपको बोला डेटा को एनालाइज करना है कि डायरेक्ट स्टेटमेंट्स कौन सी हैं, उसके बाद नेगेटिव स्टेटमेंट्स को अलग से पॉइंट आउट कर देना है कि अच्छा ये, ये नेगेटिव है, और उसके बाद जो भी, अ, स्टेटमेंट्स दी हुई हैं उन्हें शॉर्ट फॉर्म में लिखना शुरू कर देना है। ओके, उन्हें शॉर्ट फॉर्म में लिखना शुरू कर देना है। उसके बाद देखिए, अ, कोई भी पॉसिबिलिटी हो वो बनाते जाना है। कई बहुत सारी पजल्स होती हैं जिसमें एक से ज़्यादा पॉसिबिलिटीज़ बनती है और हम सोचते हैं हमारा time वेस्ट हो रहा है। नहीं, हमें हमेशा पॉसिबिलिटीज़ बनानी है, उससे हमारा time सेव ही होगा, क्योंकि हमने अगर सारी पॉसिबिलिटीज़ साइड बाय साइड बना कर रखी होंगी, कोई भी हमारी स्टेटमेंट जो एक पॉसिबिलिटी को नेग्लेक्ट करेगी वो दूसरी पॉसिबिलिटी से पक्का से आपकी पज़ल बना देगी। So I will highly recommend कि जितनी भी पॉसिबिलिटीज़ बन सकती होंगी वो सब आपने बना के रखनी है, ठीक है। यही मैंने नेक्स्ट स्टेप में लिखा है कि जैसे जैसे आप पजल में प्रोसीड करते जाएंगे आपकी पॉसिबिलिटीज़ कैंसिल होती जाएंगी और एंड में आपके पास सिर्फ एक ही पॉसिबिलिटी बच जाएगी, ठीक है, सिर्फ एक ही पॉसिबिलिटी बच जाएगी, क्योंकि नेगेटिव और पॉजिटिव स्टेटमेंट्स को जब आप लोग फिगर आउट करना शुरू करोगे तो एक ही ऐसी पॉसिबिलिटी होगी जिससे आपकी पजल पूरी करेक्टली बन पाती होगी। ओके, सो अब ये कुछ इंपॉर्टेंट नोट्स हैं जो आपको ध्यान में रखने हैं। सबसे पहले तो सबसे इम्पॉर्टेंट जो है वो यही है कि जो स्टेटमेंट आपने चूज़ करनी है पज़ल को स्टार्ट करने के लिए उसको बहुत ध्यान से चूज़ करना है। अगर आपने गलत स्टेटमेंट चूज़ कर ली तो आपकी पज़ल फंस जाएगी और बहुत time वेस्ट हो जाएगा, ठीक है। तो मोस्टली आपने वही, अ, स्टेटमेंट यूज़ करनी है जो हंड्रेड परसेंट करेक्ट हो, जिसमें कोई पॉसिबिलिटी नहीं हो।
ओके, तो वो वाली पजल से आपको स्टार्ट, वो वाली एग्जैक्ट सेंटेंस से आपको स्टार्ट करना है। दूसरी चीज़ कि कभी भी एज्यूम नहीं करना है कुछ भी, ठीक है। ये देखिए, कभी भी एज्यूम नहीं करना है कुछ भी, और जो भी पॉसिबिलिटीज़ बनती हैं वो बनाते जाना है, ठीक है। क्योंकि मैंने आपको अभी बोला ज़्यादा, जितनी ज़्यादा पॉसिबिलिटीज़ आपने बनाई होंगी उतना जल्दी आपकी पज़ल हो जाएगी, क्योंकि उतनी जल्दी आपकी पॉसिबिलिटीज़ कैंसिल होती जाएंगी और आप सोल्यूशन की तरफ और बढ़ते जाओगे, ठीक है। तो अब आगे देख लेते हैं। अगर आपसे एक इन्फॉर्मेशन से सॉल्व नहीं हो रहा उसको छोड़ दीजिए और आगे बढ़िए। आपने कभी भी कभी भी पज़ल को ईगो पे नहीं लेना है कि ये पज़ल मुझसे, ये ये स्टेटमेंट मुझे क्यों नहीं समझ आ रही है, क्योंकि एग्जामिनर आपको फंसाने के लिए ही तो पज़ल बनाता है, ठीक है। तो अगर एक स्टेटमेंट से आपको कुछ नहीं पता चल रहा है तो आपको बार बार उसी को नहीं पढ़ते जाना है, आपको उसको छोड़कर नेक्स्ट स्टेटमेंट पे जाना है। मे बी आपको एक कोई अच्छी स्टेटमेंट मिल जाए जिससे आपकी पज़ल सॉल्व हो जाए, राइट। सो उसके बाद देखिए कुछ स्टेटमेंट्स, कुछ वर्ड्स जो हैं जैसे नॉट ओनली, हू एंड, इन लोग, इन चीज़ों पर ख़ास ध्यान देना है। अभी LINEAR ARRANGEMENT में भी इन चीज़ों पे आपको ध्यान देने को मिलेगा, मैं आपको बताऊंगी कैसे। और उसके बाद कभी भी जेंडर वाली जो चीज़ें हैं उनको इग्नोर नहीं करना है, जैसे हिम, हर, ही, शी, ये जनरली आपका काम आता है जहाँ पर आपको पर्सन स्पेसिफिक दिए होते हैं और जेंडर्स भी उसमें डिफाइंड होते हैं, ठीक है। तो आपको आगे आगे जब आप पज़ल देखेंगे तो आपको पता चलता जाएगा कि ये पॉइंट्स मैंने आपको क्यों समझाए हैं। आपको खुद ही रियलाइज़ होगा कि हाँ, इन पॉइंट्स को अगर आप याद रखेंगे तो आपकी पज़ल बहुत जल्दी बनेगी। सो देखिए, अब मैं अगर LINEAR ARRANGEMENT की बात करूँ तो इसमें आपके दो डायरेक्शंस आ सकते हैं, या तो पीपल जो हैं वो नॉर्थ को फेस करें या साउथ को फेस कर रहे हैं, ये आपके इंस्ट्रक्शंस में आपको बताया होगा। तो अगर आपके पीपल नॉर्थ में फेस कर रहे हैं तो आप देखिए लेफ़्ट आपका यहाँ आपका बन जाएगा लेफ़्ट और यहाँ बन जाएगा राइट, ठीक है। आपको यहाँ पे लिखना है लेफ़्ट और यहाँ पे लिखना है राइट, पूरा लेफ़्ट और राइट नहीं लिखना है, एल और आर से भी काम चल जाता है, ठीक है। अब जो लोग इस रो में बैठेंगे तो उनको ऐसे पॉइंट आउट कर देना है। ऐसे पॉइंट आउट करने का मतलब क्या हुआ कि ये नॉर्थ की तरफ देख रहे हैं, ओके। सो ये हो गया हमारा अगर कोई नॉर्थ की तरफ फेस कर रहा है तो। अब साउथ का देख लेते हैं। अगर साउथ का होएगा तो ऑफ कोर्स उल्टा हो जाएगा, साउथ का होएगा तो राइट यहाँ पर हो जाएगा और लेफ्ट यहाँ पर हो जाएगा। ये चीज़ें आपको याद रखनी है, वहाँ पर एग्जाम में आपको फिगर आउट करने का time नहीं मिलेगा, ठीक है। तो राइट और लेफ्ट हो गया, और यहाँ पर जो लोग बैठे होंगे वो नीचे की तरफ उनका एरो होएगा क्योंकि वो नीचे की तरफ देख रहे होंगे। तो जो साउथ वाले हैं उनका एरो नीचे होएगा और जो नॉर्थ वाले हैं उनका एरो ऊपर होगा, ठीक है।
सो लेट्स मूव. कुछ अलग टाइप की डायरेक्शंस भी कभी-कभी दे देता है एग्जामिनर, जैसे कि, जैसे कि ईस्ट और वेस्ट। अगर आपको ईस्ट दिए तो आपको पता है ईस्ट इस साइड पे होता है, तो आप सारे अपने इस साइड पर बना देंगे, ठीक है। बट अब आप ये सोच रहे होंगे, और देखिए अगर वेस्ट होगा तो ऑफ कोर्स फिर यहाँ पे होगा, है ना। बट अब आप ये सोच रहे होंगे कि अगर क्वेश्चन में मैम, अ, राइट या लेफ्ट आ गया ईस्ट की, अ, रिस्पेक्ट में तो आप कैसे करेंगे, ठीक है। तो अगर आप ईस्ट में बैठे हैं तो आप याद रखिएगा कि ईस्ट वाले का लेफ्ट ये होगा और राइट ये होगा, ठीक है, और वेस्ट वाले का राइट ये होगा और लेफ्ट ये होगा, ठीक है। ये चीज़ें आपको याद रखनी है, ठीक है। आई होप आप ये याद रखेंगे, इससे आपका क्वेश्चन जल्दी ही बनेगा, इसलिए आप ये लोग याद रख लीजिएगा चीज़ों को, ठीक है। तो अब देख लेते हैं, हम कोई क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए मैंने बहुत ही एक छोटा सा क्वेश्चन लिया है ताकि आपको पहले एक आइडिया हो जाए कि क्वेश्चन सॉल्व कैसे करना होता है। सबसे पहले देखिए पहली स्टेटमेंट पढ़िए, A B C D E F and G are sitting in a row facing the north. That means a, uh, eight people हैं, एट, एक बार ही गिन लीजिए, one two three four five six seven, seven, seven people हैं जो रो में बैठे हुए हैं। अब ये हमें चार स्टेटमेंट्स दी हैं। अब सबसे पहले हमें क्या करना है, कौन सी स्टेटमेंट है जिससे हम लोग अपनी पजल को स्टार्ट कर सकते हैं, पढ़िए फटाफट। F is to the immediate right of E, तो ठीक है ये हमारी इंफॉर्मेशन है, हम साइड पे लिख लेते हैं। ये ई है तो ये एफ होगा, ठीक है, ये हमने इंफॉर्मेशन लिख ली। तो E is fourth to the right of G, C is neighbour of B and D, person who is third to the left of D is at, uh, one of the ends. So इसमें से सबसे डेफिनेट जो हम बना सकते हैं, जिससे हम पजल शुरू कर सकते हैं, वो है ये वाली स्टेटमेंट, ठीक है। तो हम पजल बनाना शुरू करते हैं अपनी। देखिए ये मैंने बनाया, तो E is fourth to the right of G, तो ये आ गया जी अगर, तो वन टू थ्री फोर, ये आ गया ई। और ये देखिए यहाँ पे हमने इंफॉर्मेशन लिखी थी F is immediate right of E, तो ये आ गया एफ, ठीक है। अब नेक्स्ट देख लेते हैं, C is neighbour of B and D, ये तो अभी हमारे किसी काम का नहीं है क्योंकि देखिए, हाँ, तो सबसे पहले आपको ये देखना है कि अभी रो में कितने लोग हैं, one two three four five six, six लोग हैं। दैट मीन्स एक है जो अभी बचा हुआ है जिसे हमें अभी कहीं प्लेस करना पड़ेगा, ठीक है। तो अब सी इज, अब अगर यहाँ पर भी रख लेते हैं, अब मैं इसकी, अ, ये हटाकर मैं इसकी पॉसिबिलिटीज़ बना देती हूँ, ठीक है।
देखिए तो हमारा एक ये पॉसिबिलिटी बनेगी और एक ये पॉसिबिलिटी बनेगी, ठीक है। तो ये आ गया जी, हमने यही बनाया था, वन टू थ्री फोर, ये आ गया ई, ये आ गया, सॉरी, ये आ गया एफ, ठीक है, ये भी यहाँ पर भी आ गया G, one two three four. I think मेरे को ये डिफरेंट कलर से बनाना चाहिए, ठीक है। ये देखिए जी आ गया, ये वन टू थ्री फोर, ये आ गया ई और ये आ गया एफ, और यहाँ पर मैंने सेवेंथ पर्सन बिठा दिया है और वैसे ही यहाँ पर भी मैंने सेवेंथ पर्सन बिठा दिया है, ठीक है। अब हमने पॉसिबिलिटीज़ दो बना ली हैं, अब हमें पता चलेगा बाद में, ठीक है। तो अब थर्ड स्टेटमेंट को देखिए, C is neighbour of B and D, तो, अ, ये आ गया सी, ठीक है, और यहाँ पर बी या डी में से कोई आएगा, ये अभी हमें पता नहीं है, ठीक है। Who, uh, person, एक second, person who is third to the left of D is, is at one of the ends, ठीक है। अब मैं यहाँ पर भी पहले ना सी को बिठा देती हूँ। अब देखिए अगर तो मैं डी को यहाँ बिठाती हूँ, अगर मैं डी को यहाँ बिठाती हूँ तो भी इसके सेकंड लेफ्ट पर ये, अ, जो एंड में है वो बैठेगा, ठीक है। और अगर मैं डी को यहाँ बिठाती हूँ तो वन टू थ्री फोर, तो ये फोर्थ लेफ्ट में बैठेगा, दैट मीन्स कि ये पॉसिबिलिटी बिल्कुल गलत है, ठीक है। तो अब हमारा क्या बन गया क्वेश्चन देखिए, तो अब हमारी पॉसिबिलिटी बन गई सिर्फ यही फोर फाइव सिक्स सेवन, तो ये आ गया जी, ये आ गया ई और ये आ गया एफ, ठीक है। ये हमारा था सी, तो डी अगर हम यहाँ पे बिठाएंगे तो ही इसके, तो ही इसका जो थर्ड लेफ्ट पर जी जो कि ऑलरेडी उस पर है, अ, एंड पे है, वो बैठेगा। अगर डी वहाँ पे बैठेगा तो बी यहाँ पर बैठेगा, और बच क्या गया हमारा ए, तो ए यहाँ पे बैठ जाएगा, ठीक है। तो आपको पता चला कि पॉसिबिलिटीज़ को किस तरह से आपको, अ, डिराइव करना है और किस तरह से निकालना है, राइट। तो अब हम देख लें अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। आई होप आपको समझ आ गया हो। अगर नहीं आया तो आप इस वीडियो को दोबारा देख लीजिएगा, आपको पक्का से समझ आ जाएगा।
देखिए अब मैंने आपको सेम क्वेश्चन दिया है, बस मैंने क्या डिफरेंट कर दिया है, मैंने उसे नॉर्थ में ना बिठाकर ईस्ट में बिठाया है। ठीक है, तो आप पॉज कीजिए वीडियो को, आप इसका सोल्यूशन बनाइए, फिर मैं आपको बनाकर दिखाती हूँ कि आपने सही बनाया या नहीं बनाया, राइट। सो देखिए ईस्ट में है, कितने लोग हैं, सेवन, सेवन कार्स हैं, सेवन कार्स हैं, राइट। तो सेवन कार्स का फटाफट से बना लेते हैं। अब uh, फटाफट से हम देख लेते हैं इसकी uh, वो क्या है, सेंटेंसेस क्या हैं। Cadillac is next to right of Fargo, okay, Fargo is fourth to the right of Fiat. तो मैंने आपको सबसे पहली जो चीज़ बोली थी वो क्या बोली थी कि, कि इसमें लेफ़्ट होता है, I am so sorry, ये लेफ़्ट होता है और ये राइट होता है। देखिए ये होता है लेफ़्ट और ये होता है राइट। ठीक है, तो अब जो भी आएंगे वो ईस्ट में ही आएंगे। तो उन्होंने बोला है Fargo is fourth to the right of Fiat. तो हमारा अगर फिएट ये है, फिएट है, तो वन टू थ्री फोर, तो ये फार्गो हो जाएगा। ठीक है, ये फार्गो हो गया। फिर उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं, Cadillac is next to the right of Fargo, ये फार्गो है तो ये कैडिलैक है। ठीक है, हमारे इस सेंटेंस से यही पता चल रहा है, दो सेंटेंसेस हमारे हो गए। अब देखिए Maruti car is between Ambassador and Bedford. अब अगेन यहाँ पर भी यही uh, मुश्किल आ गई है कि हम अपना सेवेंथ मेंबर कहाँ पर बिठाएं, इस यहाँ पर बिठाएं या यहाँ पर बिठाएं। देखिए सेवेंथ मेंबर को हम यहाँ पर भी बिठा सकते हैं और यहाँ पर भी बिठा सकते हैं, तो वो हम कैसे डिसाइड करेंगे। तो देखिए मारुति कार को तो हमने यहाँ पर बिठाना ही नहीं, क्योंकि मारुति कार जो है मिडल में है तो और कहीं वो फिट नहीं हो रही है एम्बेसडर और बेडफोर्ड के बीच में। तो अब लास्ट लाइन पढ़िए, Fiat which is third to the left of Ambassador is at one end. उसने खुद ही बोल दिया है कि फिएट जो है वो एक एंड पे है, that means कि जो हमारा सेवन्थ कार है वो यहाँ पर आएगा। ओके, और दूसरी चीज़ उन्होंने क्या बोली है कि Fiat is third to the left of Ambassador, that means Ambassador जो है वो यहाँ आएगा, तभी वो थर्ड लेफ्ट बनेगी। एम्बेसडर अगर यहाँ आएगी तो बच क्या गया, बेडफोर्ड, बेडफोर्ड यहाँ आ जाएगा। और कौन सी कार बच गई है अब, कैडिलैक होगी, एम्बेसडर होगी, फिएट होगी, मारुति होगी, बेडफोर्ड होगी, फार्गो होगी, तो यहाँ पर आ जाएगी मर्सिडीज। I hope आपको समझ आ गया होगा। ठीक है, अब इसके क्वेश्चंस देख लेते हैं फटाफट।
देखिए फर्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है। फर्स्ट क्वेश्चन है which one of the following is correct position of Mercedes. Mercedes कहाँ है? यहाँ पर मर्सिडीज की क्या पोजीशन है? बिटवीन, uh, ये देखिए फर्स्ट से देखते हैं, next to the left of, अब देखिए लेफ्ट ये था और राइट ये था, हम्म, ये राइट है, याद रखना, ठीक है। तो four to the right of Maruti, देखें वन टू थ्री फोर, तो ये आ गया आपका करेक्ट आंसर। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which of the following groups of cars is to the right of Ambassador. देख लीजिए फटाफट से, राइट ऑफ एम्बेसडर, देखिए राइट कौन सा है, ये राइट ये, तो इसके राइट में क्या है, फार्गो, कैडिलैक और मर्सिडीज। फार्गो, कैडिलैक और मर्सिडीज, ये आ गया B option correct. Okay let's move to the next question. मैंने आपको यही बोला ना, एक बार ही पजल बन जाए उसके बाद क्वेश्चंस तो बहुत आराम से बन जाते हैं, ठीक है। तो देखिए which one of the following statements is correct. तो यहाँ पर देख लीजिए फार्गो, फार्गो जो है वो एम्बेसडर और फिएट के बीच में है, ये रही फिएट, ये रही फार्गो, तो ये तो गलत है। दूसरी देख लीजिए Cadillac is next left to Mercedes, Cadillac जो है वो मर्सिडीज के आसपास, ये देखिए ओ, ये स्टेटमेंट आपकी करेक्ट है, क्यों? क्योंकि ये तो है, ये तो लेफ्ट है और ये राइट है, तो दैट मीन्स आपकी बी स्टेटमेंट करेक्ट है। बाकी भी स्टेटमेंट एक बार ही देख लेते हैं। Fargo is next right to Cadillac, ये कैडिलैक है और ये राइट है, नहीं ये गलत है, फार्गो जो है वो नेक्स्ट लेफ्ट है, ठीक है। तो ये आपका बन गया third question. With this I am giving you a question to do at home. इसे आप सॉल्व करने वाले हैं और इसका आंसर आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलेगा जो कि पोस्ट होगी फ्राइडे को, राइट। फ्राइडे को आपको इसका आंसर मिलेगा। तब तक के लिए आप इसे सॉल्व कीजिए और कमेंट में लिखिए अगर आपसे ये सॉल्व हो गई है तो। थैंक यू सो मच। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो आप इसे प्लीज़ लाइक कर दीजिए और अगर कोई क्वेरी होगी तो उसे आप कमेंट बिलो कर दीजिएगा। Thank you and also subscribe to our channel. Thank you.